Good morning to everyone, welcome to my channel Udaan Academy. तो चलिए आज बात करते हैं हम। So what we are going to study today, आज हम क्या सीखने वाले। Today we are going to study our last point of first chapter NCERT history standard 8 lesson number 1। ठीक है, जो हमने शुरू किया था, हमने देखा अब तक कि, अ, point, point one, two, three, four, five, six हमने कंप्लीट किया। यहाँ तक हमने देखा कि perspective, administrative records and the overall views that we discuss. तो आज हम क्या बात करने वाले, आज हम बात करने वाले हमारे इस आखिरी टॉपिक की, आखिरी कंटेंट की, वो है what official records do not tells. ठीक है, कौन सा लेसन है हमारा? NCERT standard 8 lesson number first. ठीक है, so today we are going to discuss our last point of this lesson. What it is, what official records do not tells. क्या नहीं बताते हैं जो सरकारी रिकॉर्ड्स है, सरकारी दस्तावेज है, वो क्या नहीं बताते। हमने अब तक देखा कि what's, uh, how the administrative offices, uh, gives the records, produces records, हमने लास्ट पॉइंट में देखा था। आज हम देखेंगे कि कौन से ऐसी चीजें हैं जो रिकॉर्ड्स हमें नहीं मिलती या रिकॉर्ड्स हमें नहीं बताते। ठीक है, चलिए देखते हैं। So from this vast corpus of records we can, we can get know, uh, a lot, but we must remember that these are official records. ये जो रिकॉर्ड्स है, विच रिकॉर्ड्स, जो ब्रिटिशर्स रिकॉर्ड्स है, जो सरकारी रिकॉर्ड्स है, दस्तावेज है, इससे हमें कई सारी चीज़ें पता तो चलती है, मगर कुछ चीज़ें नहीं भी पता चलती। अब कई सारी चीज़ें पता क्यों चलती है? क्योंकि they are related from the administrative policies और पर्पजेज ऑफ ब्रिटिश गवर्नमेंट। वो इसलिए पता चलता है ताकि वो ब्रिटिश, ब्रिटिशर्स का पर्सपेक्टिव था, ब्रिटिश लोगों का देखने का नजरिया था, तो इसलिए हमें वो चीज़ें पता चलती है। अब कुछ चीज़ें हैं जो नहीं भी पता चलती है। देखिए, they tell what the official thoughts were they were interested in and, uh, what they wish to preserve for the prosperity. अब क्या था कि ब्रिटिशर्स के जो रिकॉर्ड्स हैं, टेक्स्ट बुक में ये कंटेंट बता रहा है, देखिए ब्रिटिशर्स के जो रिकॉर्ड्स थे वो क्या बताते थे कि जो थॉट्स हैं, किसके थॉट्स, जो ब्रिटिशर्स के थॉट्स है, उनकी जो पॉलिसी है, उनके आइडियाज है, इसके बारे में ही, यहीं तक एक सीमित पर्सपेक्टिव था, एक नजरिया था, इंफॉर्मेशन लिमिटेड थी। किसकी? जो ब्रिटिशर्स रिकॉर्ड्स प्रोड्यूस करते थे, वो यहाँ तक था। पहला क्या था कि ब्रिटिशर्स ही रिकॉर्ड बनाते थे, वही रिकॉर्ड्स पेश करते थे, सा-, कई सारी इंफॉर्मेशन उनसे मिलती है। But another, another thing, another point is what, that the records only with the perspective of Britishers, कि ब्रिटिशर्स का जो नजरिया था, उनके विचार थे, उनकी पॉलिसीज थी, उसी के बारे में रिकॉर्ड्स हमें मिलते थे या पता चलते थे। देखिए आगे, this records do not always help us to understand what other people in the country felt and what lies behind their action.
अब क्या था कि यहाँ तक ये रिकॉर्ड सिर्फ ब्रिटिशर्स का ही बता रहे थे, द आइडियोलॉजी फ्रेमवर्क। अब जो बाकी हिस्सों में, जो हमारे देश, हम भारत देश की बात कर रहे हैं इस लेसन में, जो बाकी देशों में, जो बाकी भारत देश के जो विभिन्न प्रदेशों में जो लोग जीवन व्यतीत करते थे, अब उनके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं मिलती थी। उनके बारे में हमको स्रोत जानने के लिए क्या थे फिर, जो दूसरे तबके के लोग थे, जो नॉर्मल थे, आगे चल के हम देखेंगे जो किसान थे, जो गरीब मजदूर थे, जो कंपनियों में काम करते थे, वर्कर्स थे, खदानों में काम करने वाले, इनके बारे में फिर हमें रिकॉर्ड्स कहाँ से मिलते? So for that we need to look elsewhere. इसके लिए हमें कहीं और देखना पड़ेगा। कहाँ देखना पड़ेगा हमें? देखिए, we have diary of people, accounts of pilgrim and travellers, autobiographies of important personalities. इसके लिए हमें कहाँ देखना पड़ेगा जी? यस, हम, हमें इनके लिए देखना पड़ेगा जो डायरीज है, पर्सनल डायरीज। हाँ, इट इज क्वाइट डिफिकल्ट एक सरकारी रिकॉर्ड हासिल करना और एक पर्सनल इंफॉर्मेशन किसी की डायरी से या ऑटोबायोग्राफी से हासिल करना, ये डिफिकल्ट है, थोड़ा सा मुश्किल है। मगर यहाँ से हमें जो दूसरे लोग थे, जो दूसरे फेल्ट, जो लोगों का पर्सपेक्टिव नहीं था, ब्रिटिशर्स का जहाँ पे पर्सपेक्टिव देखने का नजरिया नहीं था, उनके बारे में हमें इंफॉर्मेशन कहाँ से मिलती थी? जी हाँ, या डायरीज से मिलती थी, ऑटोबायोग्राफी से मिलती थी लोगों के। और जो leaders, leaders and reformers wrote to spread their ideas, poet and novelist wrote to express their feelings. जो लीडर्स थे, जो क्रांतिकारक थे, जो उपन्यासकार थे, जो कवि थे, जो वो लिखा करते थे, वो भी क्या थे, एक विचार अपने फैलाने के लिए स्प्रेड करते थे अपने आइडियाज। और उपन्यासकार क्या करते थे, अपनी फीलिंग्स, अपने इमोशंस को फैलाने के लिए, लोगों तक पहुंचाने के लिए वो क्या करते थे, लिखा करते थे। अब दूसरी चीज, all these sources however were produced by those who were literate. अब दूसरी चीज क्या थी, ये सारी चीजें वो लोग करते थे जो लिखना और पढ़ना जानते थे, है ना। जो समाज, जो समाज के विभिन्न तबकों के लोग हैं, अगर उनमें शिक्षित वर्ग कुछ है जो लिखना और पढ़ना जाता है, जानता है, तभी तो वो आइडिया स्प्रेड करेंगे, अपने फीलिंग्स, अपने इमोशंस को आगे लाएंगे। अब जहां नहीं जानते तब क्या था, अब उसी चीज में देखिए, हम लास्ट में वही पॉइंट जो स्टार्टिंग में हम आ रहे हैं ना कि, uh, what official record do not tell, अब देखिए वो पॉइंट यहाँ पे है। From this we will not be able to understand how history was experience and live by the tribal and peasants, the worker in the mines और the poor in the street. जो गरीब लोग सड़कों पर रहा करते थे, जो खदानों में काम करते थे, जो किसान थे, है ना, जो किसान और आदिवासी लोग थे, तो इनके बारे में इंफॉर्मेशन कहां से आती? From those we will not able to understand how history was. तो जो ये, जो ये, ये जो तबका था जिसके बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं, इनके बारे में इंफॉर्मेशन फिर कहां से आती थी? हाँ, अब इनके बारे में अगर हमें इंफॉर्मेशन जानना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें फिर हमारी इस किताब के जो अगले लेसन्स है, जो हमारे अगले चैप्टर है, या it is quite difficult to understand कि इनके सोर्सेज क्या थे, इन लोगों के बारे में जानने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, आगे हमारे इस लेसन को कंटिन्यू इस किताब को जो अगला लेसन हमारा है उसको कंटिन्यू करना पड़ेगा। वहाँ पे हम देखेंगे कि ये किसान, ये ट्राइबल पीपल, ये आदिवासी लोग और जो खदानों में काम करने वाले मजदूर थे, इनकी ज़िंदगी कैसी थी, ये हमें इस किताब के हमारे दूसरे अध्याय में पता चलेगा। ठीक है, I hope so सभी को ये समझ में आया। छोटा सा पॉइंट था कि हमने क्या देखा कि ब्रिटिशर्स का पर्सपेक्टिव होता था, सिर्फ ब्रिटिश वही पर्सपेक्टिव वही लिखा करते थे जो उनके लिए बेनिफिट था, जो अपकमिंग नेक्स्ट जनरेशन वंशज के लिए उन्हें बचा के रखना पड़ता था जनरेशन के लिए, वही वो लिखा करते थे जो उनके लिए इंपॉर्टेंट था, उनके लिए ज़रूरी था। ब्रिटिश पर्सपेक्टिव वही वो लिखा करते थे। अब लिखने में ऐसा था कि दूसरे तबकों के लोगों पर वहां पे क्या हुआ कि अन्याय हुआ कि उनकी हिस्ट्री नहीं पता चल रही थी, क्योंकि ब्रिटिशर्स क्या कर रहे थे, they are only concentrate to write their policies, their administrative और अबाउट their governor generals. ठीक है, जो समाज के दूसरे वर्ग था उनके बारे में जानना, उनके बारे में जानना उन्होंने जरूरी नहीं समझा। There is no any role and activity involve in the writing of Britishers, कोई रोल नहीं था, कोई भूमिका उनकी नहीं थी। मगर जैसे जैसे छपाई खाने की तकनीक बढ़ी, अखबारें निकलने लगी, किताबें छपने लगी, जहाँ पे लोगों में क्या हुआ, एक डिस्कशन व्यू डिस्कस होने लगा, संभाव्यता जो चीज़ें थी वो डिस्कस होने लगी लोगों के बीच। तो इसके चलते चलते धीरे धीरे क्या हुआ कि अब कहीं लीडर्स के थ्रू, क्रांतिकारों के थ्रू जो लिखते थे, उपन्यासकार हो, कवि हो, उनके थ्रू क्या हुआ कि लोगों तक विचार पहुंचने लगे। लेकिन अब लास्ट में आते आते हमने क्या देखा, जो आदिवासी किसान, जो गरीब सड़कों पर रहा करते थे, जो मजदूर कंपनियों में, खदानों में काम करते थे, उनके जीवन के बारे में फिर हमें कैसे पता चलेगा? जी हाँ, तो उनके जीवन के बारे में getting to know their life more difficult है। उनके, उनके जीवन के बारे में जानना बहुत डिफिकल्ट है, क्योंकि पढ़े लिखे लोग नहीं रहते थे, अपने विचार को लिख नहीं पाते थे, अपनी आप बीती को लिख नहीं पाते थे, है ना, जो अपने आप पर बीत रहा है। तो ऐसे लोगों के बारे में थोड़ा सा जानना मुश्किल है। ये तो सरकारी दस्तावेज आसानी से मिल जाएंगे, but to comes to know about their this kinds of peoples, yes, हम आगे आगे जो हमारी किताब के अगले जो अध्याय है, जो अगले लेसन हैं, उसमें हम ये सारी चीज़ें जानेंगे। ठीक है, आज रुकते हैं यहीं पे। इसी के साथ मैं ये आ, बोलना चाहता हूँ कि ये जो हमारा लेसन था, lesson number first of history, हमने आज ये पूरा ख़त्म किया है। आ, फिर से आप देख सकते हैं पार्ट वन टू सेवन हमने डिस्कस किया है, छोटे छोटे पार्ट्स में हमने इसको डिवाइड किया है to better understand the things and themes. Okay, I hope so सभी को ये भी जो आज का पॉइंट है, यूनिट है, समझ में आया होगा। अगला लेसन जो लास्ट इसका रहेगा वो मैं क्वेश्चन आंसर्स डिस्कस करूंगा, हम क्वेश्चन आंसर्स डिस्कस करेंगे। ठीक है, if you have any doubt, any query, just message और कमेंट मी। अगर आपको ये लेसन, ये लेक्चर समझ में आया, पसंद आया तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you, thank you very much.